नमस्कार दोस्तों मैं हूँ गंस्याम और गंस्याम टेक्ट में आपका फिर से स्वाकत है अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए वीडियो देखने के बाद उसको लाइक और सेयर जरूर कीजिए वीडियो कहता लगा उसके अपना कमेंट मुझे जरूर देजिए दोस्तों तो दोस्तों ये मेरी प्रोफेस्नल टेक्निकल इनालेकेस ट्रेनिंग की वीडियो नमबर चार है वीडियो नमबर पांच है ये अगर आपने अभी तक पिछली चार वीडियो को नहीं देखा है तो आप मेरे यूट्यूब चैनल पर जाके देखिए उसको दोस्तों आपको बहुत अच्छी जानकारी मिलेगी बहुत अच्छे डूल और डिसिप्लिन जिसको फालो करके आपको प्रॉफिट हो सकता है स्टॉक मार्केट में आज वीडियो नमबर फाइब इसका सब्जेक्ट है केंडल अब केंडल स्टिक के बारे में मैंने पिछली वीडियो में बताया अब केंडल के प्रकार यानि केंडल कितने प्रकार की केंडल स्टिक होती है हम उसके बारे में जानेंगे और उसके बारे में अध्यान करेंगे दोस्तों तो आप गोर्त देखेगा इस वीडियो को आपको benefit होगा अजर आपने पहले किसी candle stick वीडियो आपने देखी होगी तो भी मैं कहूंगा आप इस वीडियो को देखिए आपोच हम देखेंगे मारू बोचु मारू बोजु candle को देखेंगे मारूबोचु candle होती क्या है किसका काम क्या है किज़ीशन में यह इस्ट्रांग होती इसको कैसे follow करना चाहिए इसको buying और selling किस level पर देखनी चाहिए मुझे किस तरह यह काम करता है महरुआ जापानी में आर्फ होता है गंजासर जानी गंजासर इसके उपर अब यह उपर ही जए बुलिस मारू बोजू और बेरिस मारू बोजू का मतलब यह हो गया कि जैसे स्टॉक लंबे डाउन ट्रेंड में था स्टॉक डाउन ट्रेंड से आ रहा डाउन ट्रेंड से आ रहा आते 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 स्टॉक ने मारू बोजू केंडल उसने बनाया तो इसका मारू बोजू मारू हुआ, वही उसने low बनाया. यानि दिन में उसके निचले इससर को उसने छुआने और वहां से stock ऊपर ही चलता गया. मतलब पूरी तरह से stock को buyer ने control करके रखा हुआ है. तेजी करने वाले लोग stock में पूरी तरह से सेल करने वाले लोग यानि मंदी करने वालों से ज्यादा बुलिस हैं तो मंदी करने वाले लोग यहां पर कितनी भी मंदी करने की कोशिद कर रहे हैं लेकिन जो तेजी करने वाले लोग हैं वो स्टॉप को उपर ही लेते जा रहा है धीरे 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 घंटे मारबोजू एसी होती हैं जो ओपनिंग मारबोजु घопन और लो सेंम रहेगा लेकिन क्लोज थोड़ा सा नीचे रहता है थोड़ा सा नीचे णिब कुछ भात भूह ना जो और यो एसे 오ते हैं जिसका क्लोरा हाई यह तेम दे और नीचे थे थोड़ा नीचे एक लोग की डंड़ी बनाया यानि एक स्टेडव बनाए लोग के लिए अपल से लोग के बीच का एक स्टेडव रहे उसके बाद आपको जादा मिलेंगे जो open मारूबोजू या close मारूबोजू होते हैं, वो आपको ज्यादा मिलेंगे, आप इतना समझ लिजे कि एक मारूबोजू जो है, इससे 10, यानि 10 से 15% कम, यानि closing, जैसे high और close, यहाँ पे high और close के बीच में कोई difference नहीं है, लेकिन अगर high और close के बीच के difference 15%, यानि पूरी candle का 15% है, तो हम इसको मारूबोजू ही समझेंगे, यानि मार लिजे, इस price ने close दिया, अभी ये price पूरी 10 रूपीज की है, 10 रूपीज की, अगर इसने यहाँ closing ना देके, यानि 10 रूपीज ऊपर closing ना देके, देके, इसने 8.5 रूपीज भी high, यानि आज की opening से, यहाँ पे मारूबोजू की मिलेंगे, लेकिन ज्यादा तर मारूबोजू वही मिलेंगे, जो open, जो high से थोड़ा सा correct हो जाएंगे, high से यानि closing के समय आते, यानि पूरी candle मान लिजे, उसने 5% की बनाई है, तो वो closing जो देगा, आपको 4.5% पर आके closing देदा, यानि पूरी candle अगर 10 से होगा, स्टॉक उपन इसी प्राइस पर होगा, और इसमें यही इसका high भी रहेगा, यानि day high भी सेम ही रहेगा, और close और low सेम रहेगा, तो उसको बोलते हैं bearish मारूबोजू, यह bearish मारूबोजू है, इसका भी सेम चीज है, स्टॉक एक अप्टेड में चलेगा, मंदी करने वाले लोग थे, इन्होंने पूरी तरह से कंट्रोल करके रखाता है, वो कितने भी बायर कहती, किती पोजिशन पे बाइंग करने के लिए तयार थे, यहां पे क्या होता है, बायर अपना हाथ छोड़ जेते हैं, यहां यहां से निकल जाते हैं, वो लोग बोलते मंदी करने वाले लोग होते हैं, वो इस session को जीत जाते हैं, यह session आपको intraday भी हो सकता है, weekly भी हो सकता है, wearing योड़ी भी हो सकता है और intraday, अब हमको यह देखना है कि हमकोまで इस्तमाल कहां पे करनी है, कैसे मारूभौजी को हमको buying करना है, क्यों Sell करना है, मारूभौजी को क स्टाइज पर सेल करना हो और इसका स्टॉप लोसिस क्या रहते हैं मारूबोजू पुलिस मारूबोजू ध्यानर कि एक बेरिस साइन है कि स्टॉक अब रिवर्सल हो रहा है यानि जो मंदी चल रही थी वो मंदी अब खतम हो रही है अब इसमें बायर का इंट्रेस्ट आज च और मंदी करने वाले यहां पे अब हावी होने वाले यहोता अब तो सब्सक्सुन हें तो अच्य तरह तमझ में आजाएगा मैं अब देखिए यह देल्ट कोर्प का चाषर है और आप यह दिखी Kenya ए fabulous यह श्तॉरम चल रहे दोंग मतलब नट्रेंट में तॉह पुल के इक प बोजू आया था जैसे मैंने बोला मारू बोजू आपको 85.2 पर तक क्लोज रहेगा तो आप मारू बोजू ही समझे जैसे यह मारू बोजू तो इस टॉक देखिए फुल डाउन टेंड्ड में चल रहा हुए मंदी पूरे मंदी वाले लोग इसके प्रणर करके रखे लेकिन अचानक इस टॉक में एक मारू बोजू बन जाता बाइंग का यानि भूलिस मारू बोजू बनने के बाद यह स्टॉक देखिए यह कैंडल को देखिए यह बूलिस म यहां पर जो सेल की कंडिन चल रही थी जो डाउन चल दा था फॉर्टे सिट्रेंड होने के सिग्नेचर आगए है कि अब ट्रेंड हो सकता है लेकिन हमें भाईंग कहाँ पर करनी है हमें करनी है जब वह मारू बोझू के हाईजोवी मारू बोझू है उसके उपर अगर stock trade करेगा तो ही हम buying करेंगे यह ध्यान अपना है stock अगले दिन अपने मारू गोजू जितने close दिया था उसके उपर ही trade करना चाहिए अर्थाथ नहीं तो पिछली तीन candle में जिसका भी high हो उसके उपर trade करना चाहिए यानि यह 123 इस high के उपर अगर stock trade करने लगेगा तब हम buying करेंगे इसको हम यहाँ पर buying नहीं हम stock अगर आप यहाँ पर buying करते हैं तीसरी candle के उपर तो आप safe है वहले अगर stock ज़्यादा उपर निकल जाए हमको पूर नहीं देखना अगर को यहाँ पर बाइंग करना था तो मुझे ज़्यादा मिलता यहाँ पर तो मुझे कम profit होगा ऐसा बिल्कुल नहीं यह safe condition है बाइंग करने के जब वह तीसरी candle मतलब पूरी तरह से stock reverse हो चुका है यह signal यहाँ पर मिल गया तो stock पूरी तरह से reverse हो चुका और ध्यान रखें यह जब मारू बोजु बनेगा तो वॉल्युम भी ज़्यादा यहाँ साथ वॉल्यूम नहीं दिख रहे है अगली मैं होसीत करूँगा अगला में बनाऊं तो उसमें का मतलब कि minimum आपको कम से कम 10 दिन का डाउं टेंड चाहिए यह बीच में मारू बोजू इस बीच में कहीं पर बने मुझे इंप्पॉर्टेंट नहीं है इसके बाद मारू बोजू बने तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है आप किसी भी मारू बोजू को कहीं पर भी बाइंग मत कीजिए मिनिमम एक 10 दिन का ट्रेंड मुझे चाहिए डाउन ट्रेंड का मिनिमम यह 10 दिन का अगर इसे लंबा हो तो पैटन भी उतने अच्छा चलेगा फिर उपर की तरफ देखिए एक यह मारू बोजु अगर इस केंडल के हिसाब से देखा जाए तो यह थोड़ा सा करे मारू बोजु देखी यहां पर बना हमारा सक्क्रावल यह केंडल का है अगर यह करदसमा पर शाओं चल राहीं के यहां पर अब मारू बोजू मिल गया यहां पर मारू बोजू के बाद हमने क्या बोला कि पिछली तीन केंडल का जो हाई होगा उसके उपर हम बाइंग करेंगे इसके उपर ट्रेट किया इतने बाइंग किया हमारा स्टॉप यह लो या सेकेंड केंडल या मारू बोजू का ल बुल टेंड खतम नहीं हुआ है अभी कंटिन्यू टेंड में तो आपको निकलने या प्रॉफिट बुक करने की कोई जरूरत नहीं है कोई जल्दी बाजी नहीं करने यहां पर क्योंकि स्टॉक अभी भी कंटिन्यू आपको सिगनल दे रहा है कि मैं बुल में हूं मैं तेजी करने तेजी करने वालों के हाथ में स्टॉक अभी भी है तो आपको प्रॉफिट बुक करने की वहां पर बिल्कुल कि देखिए स्टॉक ने कितना लंबा प्रॉफिट दिया यहां पर अब हो सकता दिखिए अब ऐसा नहीं कि हर मारू जो चलेगा ही चलेगा आपको यह ध्य आपको फूल अप्टेंड में चल रहा अचानुस और वहां महारू बोज्य मिल गया मुझे यहां पर बैजिस मारू बोजिए अब मुझे कहां पर करनी है तीसरी केंडल का लो यानि इसके लो हमेसा ध्यानcies केंडल एक दूसी पर इन तीनों से ज्यादा हो तो उसके नीचे ही हम sell करेंगे कभी भी यह हमारा sell point है इसके नीचे हम sell करेंगे हमारा stop loss हमेशा high महरु बोजु का high या पिछली candle इसकी होगी जो भी हाई को हम फिर वहाँ से trade करेंगे यहुनु cma thu प्रॉफिट कितना बड़ा मुझे मिला एक यह आपको ट्रेट करना आपको बिलीब करना इस टेड़िए अगर आप पैसा नहीं मना सकते मारगा यह देखिए एक मारूब देखिए एक अप्टेंद लिया इसने मैंने बोला मिन्मम दस दिन का आप्टेंद होना चाहिए अगर आप दे टेडिक कर रहे हैं तो अगर आप इंट्राडे टेडिक कर रहे हैं तो मिनमम फाइप मिनट केंडल यानि एक घंटे के ट्रेंड ऐसा डाउन ट्रेंड में होना चाहिए उसके बाद आप उसको मारुबोजू मिलता है तो आप उसको बाइंग के लिए यूज करते हैं पाइप मिनिट केंडल पे मिनमं 10 केंडल ऐसी बननी चाहिए तो यह आप 10 दिन समझें यह दस केंडल इंटर डे में आप 10-5 मिनट की केंडल को समझें चाहिए देखिए एक वापस यहां पे इन्डेश्टी को आप देखिये कि यहां से 890 से देखिए 1060 यानि 1070 सेवंटी सटाख गया उसके बाद एक मारू बोजू मिला यहां पर देखिए कि बेरित मारू बोजू मिला और एक दो तिन हम इस मारू बोजू के नीचे ही सेल करेंगे यह हमारा Sell Point हो गया हम यहां पे हमारी Position हम अपनीAssail की Position बना बना लिया है यहांपर है अब यहां फोक नहीं सेや गिरना करना इस्टेटिजी पर अगर आपने विलीब नहीं किया तो आपका मार्केट में पैसा नहीं बनेगा दोस्तों प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों मैं बहुत अच्छी वीडियो बनाने वाला हूँ बहुत अच्छी जानकारी आपको दूँगा इसलिए मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए थैंक्यू फॉर वाचिंग